इंदोर में बूदवार को जब हजारों सफाई मित्र सफाई के लिए नहीं उत्रे तब प्रदेश के जल संसाधन मंत्री और शहर के अधिकारी सडक पर उत्रे सभी ने सडको और गलियों के कचरे को ज़ाडू से साफ किया ये नजारा देख कर सडक पर से गुजरने वाले लोग भी चौक गए देश का सबसे स्वच्छ शहर इंदौर देश का एक मात्र ऐसा शहर पी है जहां वालमी की समाज द्वारा बड़े धुमधाम से आराध्य देवता वीर गोगा देव के जनमिदिन को गोगा स्वामी के रूप में मनाया जाता है अधिकतर वालमी की समाचन सफाई मित्र के रूप में 24 घंटे शहर की स्वच्छता का ध्यान रखते हैं इस लिहास से जन प्रतिनीदियों, अधिकारियों और सामाजक संगठनों ने सुभा से ही शहर के अलग-अलग इलाखों में मोर्चा संभाला और शहर की सफाई में वहीं परंपरा कत रूप से गोगा नवम्मी के अगले दिन सफाई मित्रों का अफ़काश रहता है ऐसे में देश का सबसे साफ शहर स्वयम सफाई में चुट जाता है जो देश का सबसे साफ शहर है वो अपनी सफाई खुद करता है और यहीं खूबी है इंदौर की कि हम लोग यह जानते हैं पूरे शहर वासी कि किस तरीके से अपने शहर को साफ रखना है और आप देखे कि कि कितने सारे और इस अंगठा ने जो इस पूरी मुहिम में जोड सबी मौसम में हमारे शहर को साफ रखते हैं एक दिन होता है जब हम लोग उनके समर्पन को धर्निवाद करते हुए आज का सफाई वियान शहर के नागरिकों के हाथ में रहता है इधर कलेक्टर मनीश सिंग ने कहा कि गोगा नवम्मी के अफसर पर इंदोर में सफाई मित्रों के सम्मान में उन्हें अफकाश दिया जाता है ताकि वो अपना त्योहार मना सके ऐसे में शहर को स्वच बनाने में सामाजक संगठन से लेकर जन प्रतिनी थी और अधिकारी गंड शहर की सफाई व्यवस्था को दुरुस तरपते हैं बहराल इंदोर को स्वच्चता में लगातार नंबर वन बनाए रखने के लिए सफाई मित्र दिन रात महनत करते हैं वहीं दूसरी और अब जन प्रतिनी थीयों और अधिकारियों द्वरा सफाई मित्रों के सम्मान में किये गए इसकारी की हर तरफ प्रशन सा हो रही है मुशी के लिए इंदोर से चंकी बाचपई की रिपोर्ट म्रदुभाशी से जुढने के लिए वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन धबाना ना भूले